Chapter 11 देख रहे हैं, human eye और कलरफुल वर्ल्ड। Human eye और कलरफुल वर्ल्ड, इसमें जो Important Questions हैं और साथ में जो Board में क्वेश्चंस आए हैं उनके बारे में जानेंगे। पहला है, एक 14 साल का स्टूडेंट है, वो क्लियरली देख नहीं पाता है जो ब्लैक Board पे क्वेश्चंस लिखे हैं जो 5 मीटर है उनसे। आपको डिफेक्ट बताना है किस, जो इनके विजन में जो प्रॉब्लम है उस किससे सफ़र कर रहे हैं ये, और लेबल्ड रे डायग्राम से भी बताना है कि कैसे इस डिफेक्ट को हम करेक्ट करेंगे और साथ में कौन सा लेंस हम यूज़ करेंगे इसको ठीक करने के लिए जो डिफेक्ट है इनकी आंखों में। तो ये जो प्रॉब्लम इनको है इसको हम कहते हैं शॉर्ट साइटेडनेस या मायोपिया। इसमें हो ये रहा है कि अगर ये इनफाइनाइट से आपकी रेज आ रही है तो ये जो आई का लेंस है वो इसको रेटिना पे ना करके रेटिना से थोड़ा सा पहले यहाँ पर इमेज बना, बना दे रहा है। अब यहाँ पर अगर हम कॉन्केव लेंस का उपयोग करें, जो कि यहाँ पर तीसरे पार्ट का उत्तर भी है, तो यहाँ पर जो पैरेलल रेज आ रही है इन्फिनिटी से, यहाँ पर प्रॉपर इमेज रेटिना में बनेगी, यानी कि जो एफ है आपका जो वर्चुअल इमेज है वो एफ पे बनेगी, इसीलिए रेटिना पे ये फिक्स हो जाएगा तो क्लियरली दिख पाएगा। क्यों जो रेड कलर है वो सिलेक्ट किया जाता है, खासतौर पे जब सिग्नल लाइट की बात होती है, डेंजर सिग्नल लाइट की बात। हमेशा देखा होगा आपने, ग्रीन सिग्नल जो होता है वो गो का सिग्नल होता है और रेड सिग्नल स्टॉप का सिग्नल होता है। देखिए वेवलेंथ जो होती है लैम्डा रेड कलर की ज्यादा होती है, इसका मतलब यह है कि इसकी स्कैटरिंग बहुत कम हो पाएगी एज कंपेयर टू बाकी जिस जो वेवलेंथ है। तो अब ये जितना कम स्कैटर हो पाई होगी उतनी अच्छे से वो दिख पाएगी, क्योंकि जो बाकी लाइटें हैं वो स्कैटर हो जाएंगी। लाल कम स्कैटर होगी तो काफी दूरी से आप उसे देख सकते हैं। इस डायग्राम को पढ़िए, समझिए और आंसर दीजिए। कौन सा डिफेक्ट विजन है? देखिए ये जो आपका इमेज बन रही है वो तकरीबन यहां बन रही है। ये जो डिफेक्ट है विजन का आपको बताना है और रीजन भी बताने हैं अपने आंसर के लिए। क्या हो सकते हैं जो दो कॉज इस डिफेक्ट के डिफेक्ट के लिए, क्योंकि यहाँ पर इमेज बन रही है बनिस्बत की यहाँ जो कि आपके रेटिना में बननी चाहिए। डायग्राम से बताना है कि कैसे इसको करेक्ट करेंगे लेंस का उपयोग करके। तो हाइपरमेट्रोपिया, हाइपरमेट्रोपिया ये इमेज क्योंकि यहां बन रही है रेटिना से दूरी पर, या आप कहें कि पीछे, इसलिए इसको हाइपरमेट्रोपिया कहते हैं। और इसके कारण ये हो सकते हैं कि हो सकता है कि फोकल लेंथ जो लेंस का हो वो ज्यादा हो और आई बॉल आपके ये थोड़े छोटे हो गए तो फिर भी तो भी ये हाइपरमेट्रोपिया हो सकता है। इसको करेक्ट करने के लिए हम यहाँ पर एक कॉन्वेक्स लेंस का उपयोग करेंगे, सूटेबल फोकल लेंथ लेंगे इसकी, और उससे क्या होगा कि जो चीज यहाँ बन रही थी उसको हम यहाँ लाने की कोशिश करेंगे। तो आप देखिए ये जो है यहाँ पर आपका आई इमेज यहाँ बन रही है। तो हो ये रहा है कि आपका कोई अगर ऑब्जेक्ट है इस तरीके से और आपको यहाँ बनने की जगह यहाँ बनाना है, तो इस लेंस के जरिए, इस कॉन्वेक्स लेंस के जरिए आपकी वर्चुअल इमेज यहाँ बनेगी, जो यहाँ पर आपको क्लियरली दिखाई देगी। एक स्टूडेंट है, ये बैक बेंच पे बैठे हुए हैं, वो क्लियरली नहीं देख पा रहे हैं जो ब्लैक Board पे लिखा हुआ है, लेकिन ये अगर सामने बैठ जाए 1.5 मीटर पे एकदम ब्लैक Board के सामने, तो वो उसे देख पाते हैं। आपको रे डायग्राम्स बनाने हैं ताकि आप जो इमेज फॉर्म हो रहा है ब्लैक Board पे वो आप देख सकें, जब वो पीछे बैठे हो बैक सीट पे या फिर फ्रंट पे बैठे हो, दोनों ही केस में आपको इसका उत्तर देना है। तो जब स्टूडेंट आपके पीछे बैठे हैं तो बताया गया कि वो देख नहीं पा रहे हैं। उसका कारण ये है कि जो आपकी पैरेलल रेज आ रही है ऑब्जेक्ट से, डिस्टेंस ऑब्जेक्ट से, जो इनफाइनाइट से आ रही है, वो रेटिना पे ना बन के रेटिना से थोड़ा पहले बन रही है। लेकिन जैसे ही साहब 1.5 मीटर तक देख पाते हैं, इसका मतलब ये है कि जैसे वो यहाँ बैठते हैं तो ये जो लेंस है ये पॉसिबली आपको यहाँ पर या इसके आसपास, रेटिना के आसपास इमेज बना देता है, तो वो थोड़ा बहुत उसको क्लियरली देख पाते हैं। स्पेक्ट्रम व्हाइट लाइट का क्या होता है और कैसे हम रिकम्बाइन कर सकते हैं जो कंपोनेंट व्हाइट लाइट के हैं, एक बार प्रिज्म से वो निकले। प्रिज्म प्रिज्म क्या करता है? प्रिज्म जो होता है व्हाइट लाइट को आपके विबग्योर अलग अलग स्पेक्ट्रम में डिस्पर्स कर देता है और आपको डायग्राम भी बताना है इसका। तो देखिएगा कि जो कलर पैटर्न है विबग्योर, ये विबग्योर होता है violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। तो ये होता यह है कि जब व्हाइट लाइट इससे पास होती है, ये प्रिज्म है, और प्रिज्म का क्योंकि दोनों जहां से आ रही है और जहां से जा रही है वो दोनों किसी एंगल पे हैं, वो दोनों सरफेसेस किसी एंगल पे हैं, तो इससे डिस्पर्शन होता है। इस जो व्हाइट लाइट आ रही होती है वो टूटती है। टूटती क्यों है? क्योंकि अलग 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 पार्ट के लिए, अलग अलग वेवलेंथ के लिए अलग अलग स्पीड होती है, क्योंकि रिफ्लेक्टिव इंडेक्स अलग अलग है। तो उस हिसाब से आपकी, या रिफ्लेक्टिव इंडेक्स एक है लेकिन स्पीड अलग अलग है क्योंकि अलग अलग वेवलेंथ है, तो अलग अलग ये विभाजित हो जाती है। जैसे रेड कम से कम होती है, वायलेट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा होती है। तो अगर यहाँ से ये टूट गई विबग्योर में, तो अगर आप एक उल्टा इन्वर्टेड प्रिज्म लगा दें तो ये आर यहाँ से आएगा, वी यहाँ से आएगा, दोनों कंबाइंड होकर यहाँ पर स्क्रीन पे आ जाएगा, इस तरीके से बनेगा। तो आपको बताना है कि जो प्लैनेट है वो क्यों नहीं ट्विंकल करते या चमकते क्यों नहीं, जबकि स्टार जरूर चमकते हैं, चमकते हुए प्रतीत होते हैं। इसका उत्तर यह है कि प्लैनेट जो है वो थोड़े बड़े साइज के होते हैं और इसको हम पॉइंट साइज, बहुत छोटे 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 पॉइंट साइज ऑब्जेक्ट की तरह हम जहां से लाइट आ रही है, या फिर क्योंकि प्लैनेट अपने आप तो कोई लाइट देते नहीं है, पहली बात बताऊं आपको, चाहे प्लैनेट हो स्टार हो, ये सब लाइट लेके आपको भेजते हैं। तो हम प्लैनेट को समझ सकते हैं कि जैसे प्लैनेट है इसमें बहुत छोटे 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 सोर्स की तरह समझ सकते हैं, पॉइंट साइज सोर्सेज, और ये आपस में एक दूसरे के जो ट्विंकलिंग इफेक्ट है उसको नलीफाई कर देते हैं, खत्म कर देते हैं। लेकिन जहां तक स्टार की बात होती है, हमारा ये एटमॉस्फेयर है, यहाँ पर स्टार है, यहाँ पर क्या है, एटमॉस्फेयर के अलग अलग लेयर्स है, यहाँ पर डेंसर है, रेयर रेयर है, रेयर है, डेंसर है, इस तरीके से अलग अलग आपकी जो कंडीशन है एटमॉस्फेयर एटमॉस्फेयर के अलग अलग लेयर्स की, तो जैसे ही यहाँ से लाइट आती है हमारी तरफ या यहाँ से रेज आती है तो यहाँ पर रिफ्रैक्शन होता है, बार बार रिफ्रैक्शन होता है। तो क्या होता है कि अब बेंड होती है बार बार, तो जब तक यहाँ पहुंचती है हमको लगता है कि ये इधर पे है, तो ये चमक जो इधर इधर है वो हमको लगता है यहाँ पर है, हमारी आंखें हैं। तो इससे क्या होता है कि जो एपरेंट पोजीशन है स्टार की वो फ्लक्चुएट होती है, चेंज होती है, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, इस तरीके से। और जितनी हमारी आंखों में लाइट आ रही है वो थोड़ी सी चेंज होती रहती है। कभी कभी हमें ये स्टार ब्राइट दिखने लगता है, कभी कभी हमें स्टार जो है उतना ब्राइट नहीं दिखता, यानी कि फेंटर दिखता है। तो इसी से हमको एक फीलिंग होती है कि हाँ जो स्टार है वो चमक रहा है। डिस्पर्शन क्या होता है व्हाइट लाइट का, क्या कॉज है डिस्पर्शन का, आपको डायग्राम भी बताना है ताकि आप डिस्पर्शन दिखा सके, डिस्पर्शन व्हाइट लाइट का ग्लास प्रिज्म से। तो जिस लाइट, एक व्हाइट लाइट आ रही है, ये स्प्लिट हो रही है, टूट रही है अलग अलग पार्ट में। ये देखिए कंस्टिट्यूएंट्स पार्ट है विबग्योर, ये एक्रोनिम है विबग्योर। विबग्योर का मतलब है वायलेट, इंडिगो, ब्लू, आपका ग्रीन, येलो, ऑरेंज, रेड। तो जो टूटना होता है लाइट का या स्प्लिट होना होता है उसके अलग अलग कलर्स में, जो यहाँ कलर्स निकल के आते हैं, इसी को हम डिस्पर्शन कहते हैं। तो ये जो कलर पैटर्न है इसको हम स्पेक्ट्रम भी कहते हैं, स्पेक्ट्रम भी कहा जाता है इसको। तो डिस्पर्शन होता क्या हुआ है, क्योंकि जो स्पीड ऑफ लाइट है अलग अलग कलर की इस प्रिज्म में वो अलग अलग होती है। इसका मतलब क्योंकि हर एक कलर जो है उसकी स्पीड अलग है और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहाँ पर एक एक कहें कि अंदर वाला जो पोर्शन है ये डेंसर मीडियम है, ये जो लाइटर मीडियम है या रेयरर मीडियम है, तो जब यहाँ पर आती है तो ये अपने आप बेंड होती है। अब जैसे नॉर्मल है, अब रेड जो है थोड़ा कम बेंड होती है, ये एंगल थोड़ा सा कम है, लेकिन आप देखिए ये एंगल बहुत ज़्यादा है, यानी कि जो वायलेट है वो ज़्यादा बेंड हो जाती है। तो इस कारण से जो रेड कलर है उसको वो उसकी मैक्सिमम स्पीड होती है, वो कम बेंड हो पाता है, और जो वायलेट है उसकी सबसे ज़्यादा स्पीड होती है, वो बहुत सबसे कम स्पीड होती है तो वो ज़्यादा बेंड कर दिया जाता है। जो रे ऑफ लाइट है हर एक कलर की वो अलग अलग पाथ से निकलती है, अलग अलग रास्ता लेती है, इख्तियार करती है, इसलिए जब वो बाहर निकलती है तो आपको वो अलग अलग दिखती हैं, अलग अलग आपके सामने आती हैं, इसलिए आपको लगता है कि ये इस प्रिज्म ने क्या किया, व्हाइट लाइट को लेके आपको सार, ये सारे के सारे विबग्योर कलर दे दिए, जबकि अंदर क्या हो रहा होता है कि ये अलग अलग स्पीड से मूव कर रही होती है, तो इसलिए कोई अलग निकलती है, कोई अलग निकलती है, तो अलग अलग आपको डिफरेंट विबग्योर कलर दिखते हैं। एक ग्लास प्रिज्म है, ये स्पेक्ट्रम बना देता है, लेकिन यहीं पे अगर ग्लास स्लैब हम यूज करें तो स्पेक्ट्रम पैदा नहीं होता। ऐसा क्यों? ये बड़ा सवाल है, कई बार आता है ये। तो उसका कारण ये है कि अगर मैं इस तरीके से स्लैब बनाऊं, एक स्लैब कुछ इस तरीके से होता है। अब देखिए कि अगर यहां से लाइट आ रही है तो ये सरफेस और ये सरफेस पैरेलल है, तो होता यह है कि डिस्पर्शन के लिए जो दो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो इंक्लाइंड होने चाहिए, ये इसके पैरेलल है। जबकि अगर आप प्रिज्म की बात करें, अगर तीसरा जो पार्ट है इस तरीके से मैं एक यूं करके बताऊं, ये सरफेस और ये सरफेस दोनों किसी एंगल पे है, इनके बीच में कुछ इंक्लिनेशन है, जबकि ये दोनों पैरेलल है, तो डिस्पर्शन यहाँ नहीं हो पाता, जबकि डिस्पर्शन यहाँ पर होता है। क्यों? ये इसका कारण ये है कि जो रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब है इसको आप दो आइडेंटिकल प्रिज्म की समझ सकते हैं, जो एक रखा हुआ है और दूसरा उसके इन्वर्टेड पोजीशन में रखा हुआ है, क्योंकि दोनों मिलकर अगर आप एक प्रिज्म को दूसरे प्रिज्म के साथ जोड़ दें और एक सीधा हो एक इन्वर्टेड हो तो वो ग्लास स्लैब ही बना लेंगे। तो जो डिविएशन है और डिस्पर्शन है, जो सेकंड प्रिज्म का अगर हमने इन्वर्टेड रखा वो बिल्कुल बराबर होगा और अपोजिट होगा जो पहले वाले का, यानी कि व्हाइट लाइट जहां से आई और उसने सात भाग में आठ भाग में डिवाइड किया, विबग्योर भाग में डिवाइड किया, और उसके बाद दूसरे वाले का आपने रख दिया तो वो जो विबग्योर है वो कंबाइंड होकर व्हाइट लाइट में बाहर निकल जाते हैं। और ये क्या है, दोनों एक, एक ही काम करें, या तो आप दो प्रिज्म लगाएं, एक सीधा एक उल्टा, या फिर एक आप ग्लास स्लैब यूज करें। तो ग्लास स्लैब इसीलिए डिस्पर्शन पैदा नहीं करता है, कोई डिस्पर्शन उसमें नहीं हो रहा है, डिविएशन नहीं हो रहा है। यानी कि जो सेकंड इन्वर्टेड प्रिज्म की मैं बात कर रहा हूँ वो रिकम्बाइन कर देता है, जोड़ देता है जो इसने व्हाइट लाइट ने अलग अलग आपके डिस्पर्शन के कारण कलर बनाने बनाए हैं। तो हाँ, ये ज़रूर है कि कुछ लेटरल डिस्प्लेसमेंट हो सकता है, लेकिन रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब ये स्पेक्ट्रम पैदा नहीं कर सकता। इसका केवल एक ही कारण है, ये पोर्शन और ये पोर्शन या ये सरफेस ये सरफेस जहां से लाइट आ रही है, ये दोनों पैरेलल है, इनको कहीं ना कहीं इंक्लाइन होना पड़ेगा, तब कुछ दिख पाएगा आपको। आपको ये टर्म बताने हैं और जो आंखों की प्रॉब्लम या डिफेक्ट विजन के साथ रिलेटेड है और करेक्शन भी इसका बताना है। तो मायोपिया ये है, इसको हम कहते हैं शॉर्ट साइटेडनेस। ये क्यों होता है? क्योंकि हो सकता है कॉर्निया का बहुत ज़्यादा कर्वेचर हो, बहुत घुमाव हो, उसमें एक्सेसिव कर्वेचर हो, या फिर आई बॉल आपके जो होते हैं उसमें ज़्यादा वो इलोंगेट हो, खिंचे हुए हो, तो इमेज जो है वो रेटिना के पहले बन जाती है। कॉन्केव लेंस को यूज़ किया जाता है ताकि आप इसको करेक्ट कर सकें। एस्टिग्मेटिज्म की जहां तक बात है, अगर जो वर्टिकल हो या हॉरिजॉन्टल लाइन हो, तो जो लाइट का वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन को फोकस करने की जो पॉसिबिलिटी है, अगर वो ना हो तो एस्टिग्मेटिज्म होता है, आपको चीज़ें ब्लर दिखाई देगी। और ये ये होता है कि जो आपके लेंसेज हैं वो वेरी कर रही है, कर्वेचर उसका वेरी कर रहा है। हो सकता है कि आंखों के ऊपर जो सबसे आगे का पोर्शन है वो ठीक नहीं है, हॉरिजॉन्टली वर्टिकली कर्वेचर वेरी कर रहा है, तब भी ये होता है। इसके लिए हम सिलेंड्रिकल लेंस का उपयोग करते हैं। बाईफोकल लेंस क्या होते हैं? ये प्रेस बायोपिक आई को ठीक करने के लिए होते हैं। ये जो लेंसेज हैं इसमें ऊपर का पार्ट कॉन्केव होता है, नीचे का पार्ट कॉन्वेक्स लेंस होता है। बाइक ऑफ बाईफोकल लेंस कहते हैं। जैसे कि अगर ये लेंस इस तरीके से चश्मा है आपका, तो ऊपर का पोर्शन आपका ये वाला जो पोर्शन होगा ये आपका कॉन्केव होगा, नीचे का पोर्शन आपका कॉन्वेक्स होगा। तो ये एज के साथ भी ये चीज़ें बढ़ती हैं, एज के साथ थोड़ी ये प्रॉब्लम आती है। तो लोग, आपने देखा होगा कि जो थोड़े से 45 प्लस लोग हैं वो इस ऐसे चश्मा यूज़ करते हैं। फार साइटेडनेस की जहां तक बात करें, हाइपर मेट्रोपिया या फिर फार साइटेडनेस, ये क्यों होता है? क्योंकि जो फोकल लेंथ है आई लेंस का वो ज़्यादा हो सकता है, या हो सकता है कि जो आई बॉल आपकी छोटी हो, ये बर्थ से हो सकता है। और इमेज जो है वो आपके रेटिना से बाहर बनती है, बियॉन्ड बनती है। और अगर हम कॉन्वेक्स लेंस का उपयोग करें तो ये चीज़ ठीक हो सकती है प्रॉपर आपके फोकल लेंथ का, पावर का।
फिर है आपका सेकंड पार्ट, क्यों जो नॉर्मल आई है वो फोकस नहीं कर पाती है एक ऑब्जेक्ट को अगर आप 10 सेंटीमीटर रख दें आई से, यानी कि आपकी आंखें इस तरीके से हैं और आप यहाँ पर 10 सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक 10 सेंटीमीटर की दूरी है, यहाँ पर अगर ऑब्जेक्ट रख दें तो आप फोकस नहीं कर पाते हैं। जो मिनिमम दूरी है आपकी रखने रखने की वो 25 सेंटीमीटर है नॉर्मल एडल्ट आई की। तो जो फोकल लेंथ है आई का वो आप 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा चेंज नहीं कर पाते हैं, क्योंकि 25 सेंटीमीटर हमारी एडल्ट की, जो जिसे हम नियर पॉइंट कहते हैं अपने आंखों का, 25 सेंटीमीटर। इसलिए अगर आप 25 सेंटीमीटर से कम की जगह पर रख देंगे तो आप देखेंगे कि एकदम करीब ले आइए अपने उंगली को या पेन पेन को, आप देखेंगे एकदम क्लियर नहीं देख पाएंगे, एकदम आंखों के करीब लाएंगे तो थोड़ा सा दूर ले जाएंगे तो आप फोकस कर पाएंगे। आपको आंखों का वो पार्ट बताना है जो मदद करता है जो नियर या पास या दूर के ऑब्जेक्ट है उनको फोकस करने में, बड़ा फटाफट फटाफट। अब आप देखिए आंखों को अभी पास देखिए फिर दूर देखिए, पास देखिए दूर देखिए। आंखें केपेबल है कि आप आराम से पास और दूर का एक बार में देख सके फटाफट, विदाउट एनी, मतलब क्विक सक्सेशन का मतलब यही है। तो सिलियरी मसल्स जो होती है आंखों की वो फोकल लेंथ को चेंज करती है आईज की, ताकि आप पास का दूर का इन क्विक सेक्शन बहुत फटाफट देख सकें। एक पर्सन है, उसको एडवाइस किया गया कि आप स्पेक्टिकल पहनिए कॉन्केव लेंस से, कौन से टाइप का डिफेक्ट हो सकता है इनके विजन का। तो अगर इनको कहा गया है कि आप कॉन्केव लेंस पहनिए, इसका मतलब इनको मायोपिया है या शॉर्ट साइटेडनेस है, ये दूर की चीजें नहीं देख पाते हैं। एक पर्सन है जिसको एडवाइस किया गया कि आप कॉन्वेक्स लेंस पहनिए, कौन सा डिफेक्ट हो सकता है इनके विजन को। तो अभी अभी इनको कॉन्वेक्स लेंस कहा गया है, इसका मतलब ये पास की चीज नहीं देख पाते हैं, इसका मतलब इनको हाइपरमेट्रोपिया है या फार साइटेडनेस है। क्यों जो अलग अलग कंपोनेंट्स हैं आपके व्हाइट लाइट के वो डिविएट हो जाते हैं अलग अलग एंगल्स पे जब वो ट्रायंगुलर ग्लास प्रिज्म से निकलते हैं। उसका उत्तर यह है क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग अलग मीडियम द्वारा, क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज होता है और साथ में हर एक लाइट जो पार्ट, क्योंकि white light is a combination of light, सब मिलते हैं तो व्हाइट बनता है। व्हाइट के अंदर बहुत सारे पार्ट्स हैं, वो पार्ट जब प्रिज्म के अंदर जाते हैं तो वो अपने वेवलेंथ के हिसाब से बेंड होते हैं। तो जितने कम बेंड होंगे, जितना ज़्यादा बेंड होंगे, इस कारण से आप देखते हैं कि बाहर जब वो लाइट बाहर निकलती है तो विबग्योर आपको दिखता है। एक पर्सन है वो बहुत आसानी से बुक रीड कर पाते हैं, लेकिन अगर उनको एक दूरी पे, बस पाँच मीटर दूरी पे एक बस पार्कड है, उसका नंबर पढ़ने बोला जाए तो पढ़ नहीं पाते। उनको कौन सा डिफेक्ट है विजन का और किस टाइप का लेंस आप यूज करेंगे ताकि वो उनको क्लियर दिख पाए। तो मायोपिया या शॉर्ट साइटेडनेस है, पास की चीज देख, देख पा रहे हैं, इसका मतलब आंखें बिल्कुल पास के लिए ठीक है, यानी कि हाइपरमेट्रोपिया नहीं है उनको, दूर की चीज नहीं दिख पा रही है, इसका मतलब मायोपिया है। तो उसके लिए कॉन्केव लेंस यूज करना पड़ता है ताकि उनकी विजन करेक्ट हो सके। कलर स्काई का क्या होगा जब एटमॉस्फेयर ही ना हो। अगर एटमॉस्फेयर ना हो तो कलर क्या होगा स्काई का? कलर स्काई का काला होगा। क्यों? अब देखिए एस्ट्रोनॉट ऊपर जाते हैं, उनको सब कुछ काला दिखता है। क्यों? क्योंकि हम जब नीचे होते हैं और हमारे पास जब लाइट आ रही होती है, सनलाइट या और बाकी जो लाइट आ रही होती है, तो वो एटमॉस्फेयर से पास होती है और उसके हिसाब से जो लाइट जब डिविएट होती है या फिर आपकी रिफ्लेक्ट होती है या स्कैटर होती है, उस हिसाब से हमको नीला, लाल इस तरीके से हमको अपना ऊपर या ये कहें आसमान दिखता है। तो स्काई जो है डार्क दिखेगा अगर आप बगैर एटमॉस्फेयर के। एटमॉस्फेयर ना होने के कारण क्या होगा, स्कैटरिंग नहीं होगी। अगर स्कैटरिंग नहीं होगी सनलाइट की तो आपको चीजें दिख नहीं पाएंगी, मतलब कलर नहीं दिख पाएंगे, ब्लैक ब्लैक दिखेगा सब कुछ। एस्ट्रोनॉट का सवाल ये है, बिल्कुल इसी से रिलेटेड है। एस्ट्रोनॉट साहब जो है वो ऊपर गए और उनको पूरा जो स्काई है वो काला काला दिख रहा है, इसका रीजन बताना है आपको। हो ये रहा है कि जब एस्ट्रोनॉट साहब ऊपर पहुंच गए तो वहां पर स्कैटरिंग नहीं हो रही है क्योंकि वह एटमॉस्फेयर ही नहीं है। बहुत हाई एल्टीट्यूड पे ये है और वहां पर एटमॉस्फेयर नहीं है। और जो मैंने, जैसे मैंने कहा, एटमॉस्फेयर ही स्कैटरिंग करता है, जिसके कारण हमको ब्लू या कभी-कभी जैसे अब, अब बादल बदली होती है तो थोड़ा सा हल्का काला स्काई दिखता है, ये सब चीजें दिखती है। मायोपिया क्या है या नियर साइटेडनेस क्या है, आपको रे डायग्राम बताना है ताकि आप बता सके कैसे इसको करेक्ट किया जाएगा। तो मायोपिया का मतलब ये है कि दूर की चीजें नहीं दिख पा रही हैं, हमारी आंख जो है दूर की चीजें, लॉन्ग डिस्टेंस ऑब्जेक्ट को नहीं देख पा रही है। तो इमेज जो इस केस में बन रही है वो आपके रेटिना से पहले बन जा रही है। देखिए ये इनफाइनाइट से लाइट आ रही है, यहाँ पर हमारी जो लेंस है वो इसको यहाँ रेटिना पे ना बना के उसके पहले बना दे रहा है। तो जितने भी मायोपिक आई है वहां पर एक फार पॉइंट होता है जिसके पीछे, जिसके आगे वो दिख, देख नहीं पाते हैं। तो शॉर्ट साइटेडनेस जिसे, जिसे हम मायोपिया भी कह, कह रहे हैं, या उसको करेक्ट किया जाता है कॉन्केव लेंस यूज करके। तो ये कॉन्केव लेंस है, इसको अगर आप यूज करेंगे तो प्रॉपर आपकी रेटिना पे इमेज बनेगी। और ये कॉन्केव लेंस का काम ये होता है कि ये इमेज को डाइवर्ज करता है, कन्वर्ज नहीं डाइवर्ज करता है। इसीलिए यहाँ पर देखिए एफ पर आपकी इमेज बन रही है और ये शिफ्ट करता है आपकी इमेज को रेटिना पे। हाइपरमेट्रोपिया क्या होता है, फार साइटेडनेस क्या होता है, आपको रे डायग्राम बताना है ताकि इस डिफेक्ट को ठीक किया जा सके, आपको लेंस भी बताना है। तो हाइपरमेट्रोपिया ये आपकी पास की चीजों को देखने की इनेबिलिटी है। आप अगर पास की चीज नहीं देख पाते हैं इसका मतलब आपको हाइपरमेट्रोपिया है, यानी कि नियर बाय ऑब्जेक्ट आपकी आंखों के वो नहीं देख पा रहे हैं। जो इमेज है इस केस में वो आपके रेटिना से पीछे बन रही है। कोई भी हाइपरमेट्रोपिक आई है तो यहाँ उसका एक नियर पॉइंट होता है और इसको करेक्ट कैसे किया जाएगा, आप कॉन्वेक्स लेंस यूज करेंगे, वो लाइट, लाइट को या फिर जो, जो रेज आ रही है उसको कन्वर्ज करेगा और यहां से यहां आपकी शिफ्ट कर देगा, तो रेटिना पे आपकी इमेज बनेगी और प्रॉपर आप यहां पर इमेज को देख पाएंगे। ये करेक्शन है हाइपरमेट्रोपिया का, यूज करना है आपको कॉन्वेक्स लेंस। आपको डिस्पर्शन बताना है लाइट का क्या होता है, आपको बताना है कलर जो सबसे कम बेंड होता है और जो सबसे ज्यादा बेंड होता है जब हम प्रिज्म से उसे पास कर रहे हैं।
तो जो व्हाइट लाइट का स्प्लिटिंग होती है, टूटना होता है अलग अलग कंपोनेंट, क्योंकि व्हाइट लाइट का मतलब है बहुत, बहुत सारे कलर उसमें जज्ब है। जब सारे कलरों को मिलाते हैं तो व्हाइट बनता है। तो जब व्हाइट लाइट प्रिज्म के थ्रू जा रही है और उसके बाद अलग अलग भागों में टूट रही है अपने कंपोनेंट कलर में, उसी को हम डिस्पर्शन कहते हैं। तो जो कलर बेंड होता है सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा वो है वायलेट, और जो सबसे कम होता है उसे हम, वो है रेड होता है, इसलिए हम जो है स्टॉप के लिए रेड लाइट यूज करते हैं जब ये प्रिज्म से पास होता है। तो टिंडल इफेक्ट क्या होता है? टिंडल इफेक्ट आपने देखा होगा कि जब आपकी खिड़की से लाइट आ रही होती है तो उस लाइट को आते हुए आप देख पाते हैं, क्योंकि बीच में पार्टिकल्स होते हैं, उस वो घूमते हुए या कोलॉइडल कोलॉइडल पार्टिकल्स होते हैं जिससे वो टकराती है। तो जो फिनोमेना है स्कैटरिंग का लाइट का, कोलॉइडल पार्टिकल्स है जो जैसे हवा में या पानी में जो तैर रहे हैं, उसको हम टिंडल इफेक्ट कहते हैं। आपको एग्जाम्पल बताना है जो ऑप्टिकल फिनोमेना जो आपके एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन से होता है। तो जो स्टार है, इसके बहुत सारे एग्जाम्पल है, एक आप बता सकते हैं जैसे स्टार्स है। अब स्टार ट्विंकल क्यों होते हैं, चमकते क्यों हैं? वो रिफ्रैक्शन के कारण होते हैं। एटमॉस्फेरिक के अलग अलग लेयर से जो रिफ्रैक्शन हो रहा है लाइट का, जब तक वो अपनी आंखों में पहुंचती है तब तक वो इतनी बेंड हो चुकी होती है कि आपको वो कहीं और दिखाई देता है, फिर वो कहीं और दिखाई देता है तो चमकता और ऐसे लगेगा जैसे कभी कम है कभी ज्यादा है, तो इसलिए चमक चमकता है वो, ट्विंकलिंग ऑफ स्टार। आपको एग्जाम्पल बताना है फिनोमेना का जहां पर टिंडल इफेक्ट को ऑब्जर्व किया जा सकता है। तो अगर एक बहुत फाइन बीम आप अपने घर पे खड़े हो जाइए, खिड़की से लाइट आने दीजिए, आप देखेंगे कि जो सस्पेंडेड पार्टिकल है वो आपको क्लियर दिखाई देगी, यानी कि पाथ आपके लाइट का विजिबल होगा। इसी को हम स्कैटरिंग कहते हैं लाइट की, इसी को हम टिंडल इफेक्ट कहते हैं। इसी तरीके से अगर हम हम एक कोलॉइडल एक सॉल्यूशन लें जिसमें कोलॉइडल पार्टिकल है और यहाँ से टॉर्च से लाइट पास करेंगे तो आपको लाइट जो है क्लियर दिखाई देगी। ये भी एक एग्जाम्पल है इसका फिनोमेना, आप इस तरीके से भी बता सकते हैं। आपको वो टाइप बताने हैं पार्टिकल के जो काम करते हैं प्रिज्म में, या एक काम करते हैं प्रिज्म की तरह जो रेनबो बनाते हैं, यानी कि इंद्रधनुष बनाते हैं स्काई में। तो जो वाटर ड्रॉपलेट्स होती हैं, आप देखेंगे जब भी बरसात होती है उसके बाद या उसके पहले आपको बाद में खास तौर पे आपको इंद्रधनुष दिखाई देगा। तो वाटर ड्रॉपलेट का काम ये होता है कि वो प्रिज्म के काम करती है, तो जो लाइट आ रही होती है उसको वो विबग्योर में तब्दील कर देती है, तो आपको इंद्रधनुष दिखाई देता है। डिस्पर्शन का क्या कॉज है, क्या इसका पीछे कारण है व्हाइट लाइट का जब वो प्रिज्म से पास होती है? तो जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है मटेरियल का, प्रिज्म का, वो डिफरेंट है हर कलर ऑफ लाइट के लिए, यानी कि जो अलग अलग कलर निकल के आते हैं एक व्हाइट लाइट में सारे कलर होते हैं, और वो इसी कारण से अलग अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, तो अलग अलग स्पीड से वो जाएंगे। तो जैसे आपका सबसे ज्यादा स्पीड होती है रेड की, सबसे कम स्पीड होती है आपके वायलेट की, तो रेड आपका कम डिविएट होता है, वायलेट आपका सबसे ज्यादा डिविएट हो जाता है। और प्रिज्म का जरूरी यह है कि प्रिज्म के नॉन पैरेलल सरफेसेस होते हैं, यहीं पे आप ग्लास स्लैब लेंगे तो आपको ये दिखाई नहीं देगा, डिस्पर्शन नहीं होगा। आपको एटमॉस्फेरिक फिनोमेना बताना है जिसके कारण जो सन है वो आपके हॉरिजॉन पे हॉरिजॉन से में दिखने से पहले, मतलब दो मिनट पहले ही दिखाई दे देता है। एक्चुअली क्या होता है, सनराइज से पहले सनराइज हो रहा होता है, वो सनराइज के दो मिनट पहले ही आपको दिखाई देने लगता है वो। ऐसा क्यों होता है? इसका फिनोमेना का कारण है एटमॉस्फेयर रिफ्रैक्शन, मतलब जो उसकी लाइट आ रही होती है या जो दिखने वाला होता है तो उसकी वो उसकी लाइटें रिफ्लेक्ट हो हो के एटमॉस्फेयर से हमारी आंखों में पहुंच जाती है, यानी कि अभी तक वो उगा नहीं है, दो मिनट बाद उगेगा, लेकिन हमको दो मिनट मिनट पहले ही देखने मिलता है वो। तो अगला सवाल है जो 2011 में दो मार्क्स के लिए आया था, आपको रीजन बताना है जो एक्सटेंट है डेविएशन का, यानी कि जो मुड़ने का रे ऑफ लाइट का, जब ये ग्लास प्रिज्म से जाता है वो डिपेंड करता है उसके कलर पे। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो मीडियम का है वो अलग अलग कलर के लिए, कलर ऑफ लाइट के लिए अलग होता है। इसीलिए जो डेविएशन होता है, अगर आप देखें एक प्रिज्म से जब व्हाइट लाइट आती है तो कोई इस तरफ मुड़ता है और जो आखिरी वाला है वो इस तरफ मुड़ता है, बाकी बीच में ऐसे मुड़ते हैं। तो कुछ ज़्यादा मुड़ते हैं, कुछ कम मुड़ते हैं, कुछ ज़्यादा रिफ्रैक्ट होते हैं, कुछ कम रिफ्रैक्ट होते हैं। और ये पूरी तरीके से डिपेंड करता है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है इस मीडियम का वो अलग अलग लाइट के लिए, कलर के लिए, क्योंकि एक वाइट लाइट में अलग अलग कलर कलर है, आपके वी से बी तक, विबग्योर तक, आर करते हैं इसको, रेड तक। अब अगला सवाल है, lights of red colours are use for danger signal, क्योंकि वेवलेंथ आपके रेड कलर का वो ज़्यादा होता है, इसका मतलब ये स्कैटरिंग, ध्यान रखिएगा कि जो स्कैटरिंग होती है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है लैम्डा से, तो कम, बहुत कम स्कैटर होता है अगर हम कंपेयर करें बाकी विबग्योर के कलर से, तो ज़्यादा दूरी तक ये जा पाता है और ज़्यादा दूरी तक दिखता है। एक स्टार है, यानी कि हम जैसे सूरज चांद की बात करते हैं तो तारे भी होते हैं, स्टार तारे होते हैं। ये आपको थोड़ा अपनी पोजीशन से ऊपर दिखाई देगा स्काई में। आपको बाकायदा एक डायग्राम से बताना है कि ऐसा क्यों होता है। ये कई बार आता है, इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा। मैं इसको इस तरीके से समझाऊं आपको, पहले हम समझते हैं कि ये बच्ची यहाँ खड़ी है, स्टार यहाँ पर है, लेकिन इसको दिखता है यहाँ पर, फिर उसके बाद ये कहीं यहाँ दिखता है, फिर कहीं यहाँ दिखता है। तो ये इधर जब इधर उधर मूव करता है अपनी पोजीशन से, यानी कि इसकी एक्चुअल पोजीशन जो एपरेंट पोजीशन है चेंज होती रहती है। इसी कारण से इस बच्ची को दिखता है कि ये तार जो है, तारा जो है चमक रहा है। कैसे होता है? अब देखिए यहाँ इस, इस जगह जहां पर ये है विद्यमान और यहाँ जहां ये देख रही है, इसके बीच में है आपका एटमॉस्फेयर। अब क्या है, एटमॉस्फेयर में अलग अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, बल्कि मैं कहूँ कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इंक्रीज करता है जैसे आप नीचे जाते हैं। यहाँ पर आपका रेयरर मीडियम है या डेंसर मीडियम है, तो जैसे ये आता है, या अगर यहाँ देखिए कि जैसे ये एक मीडियम से दूसरे मीडियम में आया, इस परपेंडिकुलर को मैं ड्रॉ करूँ तो थोड़ा सा बेंड हो गया, फिर यहाँ भी बेंड हो गया, फिर यहाँ भी बेंड हो गया, फिर यहाँ भी बेंड हो गया, तो इस तरीके से पहुंचा। अगर मैं स्ट्रेट लाइन बना दूं यहाँ से तो वो यहाँ दिखाई देगा।
इमेज यहाँ बनेगी इसकी। तो ये जो यहाँ से यहाँ तक का जो एंगल बन रहा है या फिर मूवमेंट हो रहा है, इसी कारण से ये अपनी पोजीशन पे नहीं दिखता है, थोड़ा इधर उधर दिखता है। तो कहने का मतलब ये है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है अलग अलग लेयर का एटमॉस्फेयर का, वो चेंज हो रही है क्योंकि एटमॉस्फेयर रिफ्रैक्शन हो रहा है। और इस कारण से हमारा जो स्टार लाइट है, जो एटमॉस्फेयर से आ रही है, वो बार बार रिफ्रैक्ट होती है। जो ऊपर के लेयर का की एयर है वो रेयर मीडियम है, जैसे आप नीचे आते रहते हैं वो और घनी या डेंस हो जाती है, जैसे हम एकदम नीचे पहुंच जाते हैं और ज़्यादा डेंस हो जाती है। तो एटमॉस्फेयर इस स्ट्रेट लाइट को बेंड करता है नॉर्मल की तरफ। इससे क्या होता है, जो अपरेंट पोजीशन है स्टार की वो थोड़ी सी अलग होती है जो उसके एक्चुअल पोजीशन है। इस कारण से स्टार थोड़ा सा हमको ऐसा लगता है कि इधर उधर घूम रहा है, इधर उधर जा रहा है, तो ट्विंकलिंग इफेक्ट आता है, उससे हमें लगता है कि एक्चुअल पोजीशन से अलग है और हमें चमकता हुआ दिखाई देता है। आपको रे डायग्राम बनाना है और दिखाना है कि जो रिफ्रैक्शन हो रहा है ग्लास प्रिज्म से, इसमें आपको इंसिडेंट रे बतानी है, इमर्जेंट रे बतानी है, साथ में एंगल ऑफ डेविएशन भी बताना है। तो ये आपका एक प्रिज्म है, प्रिज्म को इस ट्रायंगुलर की तरह समझिएगा, लेकिन ये थ्री डी में समझिए, इस तरीके से है ये, एक फेज, दो फेज, तीस फेज, तीन फेज, ये चौथा फेज जो सामने है। तो इस तरीके से ये प्रिज्म बना हुआ है। अब क्या है कि ये जो अलग अलग फेस है कुछ एंगल बनाते हैं आपस में, मतलब इंक्लाइंड होते हैं। अब होता यह है कि जैसे मान लीजिए ये लाइट आपकी एंटर हुई, अब इस सरफेस के हिसाब से हम ये 90 डिग्री बना देते हैं, नॉर्मल बना देते हैं, तो इसको कहते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। अब ये क्या हुआ कि जैसी लाइट अंदर गई ये थोड़ी मुड़ गई, किसकी तरफ, यहाँ नॉर्मल की तरफ मुड़ गई, तो एंगल ऑफ ये से कहेंगे रिफ्रैक्शन। तो ये आई हो गया इंसिडेंट एंगल, इस इस एंगल को हम कहेंगे रिफ्रैक्शन एंगल। अब ये सीधी यहाँ से यहाँ तक गई, उसके बाद अब फिर से ये बाहर निकलेगी, यानी कि डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जा रही है, ये भी रेयरर मीडियम है। तो ये आपका अगर 90 डिग्री बनाया जाए या इस प्लेन के परपेंडिकुलर लिया जाए तो ये इससे दूरी, ये दूर जाएगी क्योंकि अब डेंसर से रेयर में जा रही है, तो ये थीटा बनाएगी जब बाहर निकलेगी ये रे। और इस जो ये थीटा या फिर ई कहिए इसको, तो ये ई को हम एंगल ऑफ इमरजेंस कह सकते हैं। और जो इस ये जो आई इसको सीधा बढ़ा दें और ये जो निकली उसको सीधा बढ़ा दें, तो ये जो एंगल बनता है यहाँ पर डेल्टा, इसको हम एंगल ऑफ डेविएशन कहते हैं। पावर क्या होता है, पावर ऑफ अकोमोडेशन क्या होता है आई का? देखिए आपकी आंखें यहां पर है, ठीक, आप ये पास का देखते हैं फिर दूर का देखते हैं, तो पास और दूरी का देखने में जितना आई अकोमोडेट कर पाती है उसे पावर ऑफ अकोमोडेशन कहते हैं। या जो पावर है लेंस का, जितना मैक्सिमम वेरिएशन हो सकता है इसमें, ताकि दूर का, बहुत दूर का और बहुत पास का ऑब्जेक्ट दिख सके क्लियरली, उसे हम पावर ऑफ अकोमोडेशन कहते हैं आंखों का। एक बंदा है, उसकी मायोपिक आई है, वो देख नहीं सकता 1.2 मीटर के बाद, मतलब उसको दूर ही दूर का नहीं दिखता है। What should be the type, क्या टाइप होगा इस करेक्टिव लेंस का, हमको करेक्टिव लेंस कौन सा यूज करना पड़ेगा, उसका पावर भी आपको बताना है। तो अगर हमें करेक्ट करना है तो जो ऑब्जेक्ट है उसको हमको इन्फिनिटी पे मान मानना पड़ेगा और इन्फिनिटी से हमको इमेज बनानी पड़ेगी 120 सेंटीमीटर पे, ठीक, as an image of to 120 centimetre. तो one by F equal to one by, one by क्योंकि लेंस की बात है, one by F equal to one by V minus one by U, V हमारे पास माइनस वन ट्वेंटी है जो फाइनल बन रही है। इनिशियली जो रे आ रही है वो आपकी इन्फिनिटी से आ रही है, तो हम माइनस इन्फिनिटी इन्फिनिटी लेंगे, यानी कि एफ आपका माइनस वन ट्वेंटी आ गया। पावर क्योंकि सेंटीमीटर में आप चा, चा, चाहते हैं तो चेंज कर दीजिए इसको मीटर में। आपका power power one by F होता है, power equal to one by F, इसको वन बाय कर दीजिए, minus five by six dioptre आ जाएगा, माइनस फाइव बाई सिक्स आपका या फाइव बाई सिक्स आपका पॉइंट एट थ्री आ जाएगा। जो कॉन्केव लेंस यूज करना पड़ेगा इसमें, उसका फोकल लेंथ है वन ट्वेंटी सेंटीमीटर, पावर है जीरो पॉइंट एट थ्री माइनस में डी डायोप्टर। क्या वैल्यूज होती है नियर पॉइंट और फार पॉइंट की, जहां तक एक नॉर्मल आदमी का सवाल है, एडल्ट पर्सन का सवाल है, तो 25 सेंटीमीटर तो इनकी नियर होती है। जैसे ये आंखें हैं, जितने करीब का देख पाएंगे 25 सेंटीमीटर तक यहाँ एकदम क्लियरली देख पाएंगे। इससे इसके करीब कोई चीज देखने की कोशिश करेंगे तो थोड़ा सा धुंधला दिखाई देगा। और दूरी का कोई लिमिट नहीं है, जहां तक होराइजन है तब तक वहां तक देख सकते हैं, मतलब टेक्निकली तो इसको इनफाइनाइट कहेंगे। एक स्टूडेंट है जिसको थोड़ी सी डिफिकल्टी हो रही है ब्लैक Board में, जब वो लास्ट रो में बैठे हुए हैं, उसके बाद जो उनको डिफेक्ट हुआ उसके बारे में आपको बताना है कि क्या दिक्कत है इनको। रे डायग्राम से आपको बताना है कि कैसे डिफेक्टिव विजन को आप दिखाएंगे। तो इनको है शॉर्ट साइटेडनेस, यानी कि जो इनकी मायोपिक आई है, दूर का नहीं देख पाते हैं। जो इमेज है इनकी वो आपके रेटिना के पहले ही बन जा रही है। और इसको कैसे कनेक्ट करेंगे, अगर हम यहाँ पर एक कॉन्केव लेंस लगा दें तो ये डाइवर्ज करेगी, आपकी इमेज यहाँ प्रॉपर बनेगी, जो डाइवर्ज करके यहाँ पर एफ में बननी चाहिए इस तरीके से। तो मायोपिक आई है और इसको क्लियर ठीक करने के लिए हमको कॉन्केव लेंस का उपयोग करना पड़ेगा। आपको तीन कॉमन डिफेक्ट बताने हैं विजन के, उनके कॉजेज भी बताने हैं क्यों होता है ये, और आपको लेंस बताने हैं जो आपको यूज करेंगे ताकि ये डिफेक्ट ऑफ विजन को दूर किया जा सके। तो पहला है मायोपिया। इसका कॉज ये होता है कि अगर आपकी आई बॉल आपकी आई बॉल थोड़ी सी खिंच गई है तो इस कारण से मायोपिया हो सकता है। और जो टाइप ऑफ लेंस इसके लिए यूज करेंगे कॉन्केव लेंस है। देखिए, अगर आप रात को पढ़ते हैं, अगर आप करीब बुक को पढ़ते हैं या लेट के पढ़ते हैं तो पूरे चांसेस हैं आपके मायोपिया हो जाए। इसको बचने के लिए दिन में पढ़िए, अच्छी लाइट में पढ़िए और रात को देर तक मत पढ़िए। हाइपरमेट्रोपिया का जहां तक सवाल है, यहाँ पर आई बॉल अगर आपकी सिकुड़ गई है, श्रिंक हो गई है, तब ये हो सकता है। और टाइप ऑफ लेंस इसके लिए हम कॉन्वेक्स लेंस यूज करेंगे सूटेबल पावर का। प्रेसबायोपी का मतलब ये है कि आपको हाइपरमेट्रोपिया भी है, मायोपिया भी है, शॉर्ट और फार साइटेडनेस दोनों है। इसमें क्या होता है कि जैसे उम्र के साथ सिलियरी मसल्स थोड़ी सी वीक हो जाती है, तो इसके लिए हम बाईफोकल लेंस यूज करते हैं। अगर इस तरीके से आपका चश्मा है तो ऊपर की तरफ ऊपर की तरफ कॉन्केव लगाया जाता है और नीचे की तरफ आपका कॉन्वेक्स लगाया जाता है। क्यों? क्योंकि जब हम पढ़ते हैं तो नीचे की तरफ देखते हैं, किताब आपके हाथ में होती है, और जब हम सामने देखते हैं दूर की तरफ तो हम ऊपर की तरफ देखते हैं, इसलिए ऊपर कॉन्केव नीचे कॉन्वेक्स। कौन सा फिनोमेना रिस्पॉन्सिबल है जो पाथ ऑफ लाइट को दिखा सके? इसके लिए टिंडल इफेक्ट है। टिंडल इफेक्ट में क्या होता है, अगर आप यहाँ पर खड़े हो जाएं और यहाँ खिड़की है आपकी और लाइट को देखें आपका आते हुए, तो आप देखें ना पार्टिकल्स आपने दिखाई देंगे। इसी को हम टिंडल इफेक्ट कहते हैं, क्योंकि ये कोलॉइडल पार्टिकल्स होते हैं जो एयर में रहते हैं। आपको एक फंक्शन बताना है आइरिस का आपके आंखों में। जो आंखों में आइरिस का काम है वो प्यूपिल जिस, जिसके थ्रू लाइट एंटर होती है उसको कंट्रोल, उसके साइज को कंट्रोल करने का काम आपके आइरिस का है। आपको एक फंक्शन बताना है प्यूपिल का आपकी आंखों में। प्यूपिल का मेन काम है कि जितनी लाइट एंटर हो रही है आपकी आंखों में, आपने देखा होगा कि जब आंखें, आप जब धूप में जाते हैं तो आंखें अपनी छोटी कर लेते हैं, जब अंधेरे में होते हैं तो आप अपनी आंखें खोल लेते हैं। तो वो प्यूपिल ही ये काम कर रहा है, ये रेगुलेट करता है, कंट्रोल करता है कितनी लाइट हमारी आंखों में आ रही है। आपको रोल बताना है सिलियरी मसल का आपकी आंखों में। तो जो सिलियरी मसल है ये एक तो फोकस करती है इमेज किसी ऑब्जेक्ट की रेटिना पे, ताकि कैसे करती है, आई लेंस के कर्वेचर को एडजस्ट करती है, छोटा बड़ा करती है जिस हिसाब से आप चीज़ों को देख सकें प्रॉपरली। आपको एक फंक्शन बताना है क्रिस्टलाइन लेंस जो आपके human eye में है। देखिए लेंस ही तो सब कुछ होता है आंखों में, बाकी चीज़ें तो है ही, बाकी चीज़ सपोर्टिंग स्टाफ है, मेन जो है डायरेक्टर तो ये लेंस ही है। तो क्रिस्टलाइन आई का लेंस है वो आपका रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाता है किसी भी ऑब्जेक्ट का जो आप देख पा रहे हैं आपके रेटिना पे। दो प्रॉपर्टी आपको बतानी है जो इमेज बनती है आपके रेटिना पे आई लेंस द्वारा। तो पहली तो ये है कि जो इमेज बनेगी रेटिना पे वो रियल और इन्वर्टेड होती है और छोटी साइज की होती है, डिमिनिश्ड होती है। आपको एक फंक्शन बताना है जो कॉर्निया होता है आंखों में। तो कॉर्निया का मतलब ये है, एक तो ये रिफ्रैक्शन देता है लाइट रेस को ताकि वो आंखों के अंदर आ सके। Why does the sun appear reddish at sunrise? Sunrise पे ये रेडिश क्यों होता है? देखिए इसके दो तीन तर्क है। जैसे ये आपका अर्थ है, अब सन यहाँ पर है, अब क्या होता है कि जब जब तक लाइट यहाँ तक पहुंचती है तो हमारी जैसे ब्लू लाइट है सबसे ज्यादा स्कैटर होती है क्योंकि वो सब इधर उधर निकल जाती है, तो पहुंचती क्या है आपको ऑरेंज या रेड लाइट पहुंचती है। तो सनराइज पे जो सन है वो आपको रेड दिखता है क्योंकि जो लैम्डा बी है वो कम होता है लैम्डा आर से, यानी कि वेवलेंथ रेड का ज्यादा होता है ब्लू से। तो इसका मतलब ये है कि जो ब्लू ज्यादा स्कैटर होती है, रेड कम से कम स्कैटर होती है, वही हमको पहुंच पाती है, इसलिए रेड और रेड और ऑरेंज आपको दिखता है। इसीलिए जो अपीयरेंस है सन का सनराइज पे, अगर नियर हॉरिजॉन पे देखें, नियर हॉरिजॉन आप यहाँ खड़े हैं ना, तो आपकी आंखों से अगर सीधा देखा जाए तो उसे हॉरिजॉन कहते हैं, वो आपको ऑलमोस्ट रेडिश दिखाई देगी।
जो स्टार है कभी वो आपको चमकता हुआ दिखाई देता है, कभी वो कोई थोड़ा श्रिंक होता है या फेंटर दिखाई देता है। इस इफेक्ट को हम क्या कहते हैं, आपको रीजन बताना है इस इफेक्ट का। तो इस इफेक्ट को हम ट्विंकलिंग इफेक्ट कहते हैं। इसके बारे में हमने डिस्कशन काफी कर लिया। होता यह है कि आप यहाँ पर खड़े हुए हैं, अब यहाँ पर आपका स्टार है इस तरीके से, इसको स्टार को इस तरीके से बनाता हूँ। अब स्टार क्या है कि थोड़ी दूरी पे है और आप इस, इसकी लाइट को पूरे अर्थ के एटमॉस्फेयर से पास होना होता है। तो जब ये यहाँ पर आती है, क्योंकि रेयर से डेंसर मीडियम में जा रही है, थोड़ा ये इस तरफ आ जाती है, फिर रेयर डेंसर मीडियम में यहाँ आ जाती है। इस तरीके से आते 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 आपको यहाँ पहुंचती है। अगर मैं इसको सीधे बढ़ा दूँ तो यहाँ जो स्टार है वो आपको इस तरीके से दिखाई देगा कि स्टार यहाँ पर है, यानी कि जो इसकी एपरेंट पोजीशन है और जो एक्चुअल पोजीशन है इसमें थोड़ा सा वेरी करता रहेगा। जरूरी नहीं है कि इस समय इस इधर दिखाई दे, थोड़ी देर बाद वो यहाँ दिखाई देगा, थोड़ी देर बाद यहाँ पर, तो ऐसा लगेगा कि जैसे ये आपका चमक रहा है। इसे हम ट्विंकलिंग ऑफ स्टार कहते हैं। जो कलर है क्लियर स्काई का ड्यूरिंग डे टाइम वो क्या होता है, दिन के समय क्या होता है, इसका रीजन बताना है। दिन, दिन के समय आपको क्या मिलता है, ब्लू दिखता है। तो क्लियर स्काई आपको ब्लू दिखाई देगा। जब सनलाइट आती है एटमॉस्फेयर से और उसमें बहुत सारे आपके एटमॉस्फेयर में मॉलिक्यूल्स हैं एयर के और भी फाइन पार्टिकल हैं जो थोड़े वेवलेंथ जो विजिबल लाइट का उससे छोटे होते हैं। तो ये जो मॉलिक्यूल है और पार्टिकल वो स्कैटर करते हैं ब्लू लाइट को ज़्यादा एज कंपेयर टू आपके वेवलेंथ जो रेड कलर का होता है। तो इससे क्या होता है कि ब्लू लाइट जो ज़्यादा स्कैटर हो जाती है, ज़्यादा स्कैटर होती है, वो आपकी आंखों में पहुंचती है। जितनी ज़्यादा स्कैटर होगी आपकी आंखों में पहुंचती है। सन आपका अभी ओवरहेड है, सन आपका अभी हॉरिजॉन पे नहीं है, आपके सर के ऊपर है या आपके सर के आसपास करीब है। जो कलर है स्काई का, इसलिए आपको ब्लू दिखाई देता है ड्यूरिंग डे टाइम पे। स्पेक्ट्रम क्या होता है, क्यों ये अलग अलग जो कलर्ड रे है डिविएट होती है डिफरेंटली जब वो ग्लास प्रिज्म से पास होती है। तो जो बैंड है कलर कंपोनेंट का, जब लाइट बीम आपकी निकलती है दिखती है, उसे हम स्पेक्ट्रम कहते हैं। जो कलर सीक्वेंस है इसमें उसको विबग्योर एक्रोनिम से दिया जाता है, violet, indigo, blue, green, yellow और आपका ऑरेंज। तो ये इसके आपके अलग अलग कलर होते हैं व्हाइट में, इन सबको मिला दें तो व्हाइट बनता है, व्हाइट कलर बनता है। अब देखिए जो स्पीड ऑफ लाइट है या जो गति है लाइट की, वो अलग अलग या ये कहें अलग अलग कलर की मीडियम में वो अलग अलग है। खासतौर पे जैसे हम प्रिज्म ग्लास के बारे में बात कर रहे हैं, तो अलग अलग स्पीड जो है अलग अलग कलर की, वो अलग अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मिलता है उसको अलग अलग कलर के लिए, अलग अलग कलर के लिए अलग अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो इसमें देखा गया है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है ग्लास का वायलेट कलर के लिए वो ज़्यादा है बनिस्बत की रेड कलर के लिए। तो जो कलर आपके व्हाइट लाइट में है, जो मैं आपको ये विबग्योर बता रहा हूँ, वो अलग अलग डिफरेंट एंगल से, क्योंकि उनकी स्पीड अलग अलग होती है, अलग अलग एंगल से बाहर निकलते हैं। तो क्योंकि अलग अलग स्पीड है, अलग अलग एंगल से बाहर निकलते हैं, जब वो बाहर आते हैं तो इंद्रधनुषी होते हैं, इसलिए अलग अलग डायरेक्शन में आते हैं और अलग अलग डिस्टिंक्टली दिखाई देने लगते हैं आपको।
पावर ऑफ अकोमोडेशन क्या होता है, Human eye के बारे में बात करें तो कैसे ये मदद करता है आ, हमको ताकि हम जो करीब का ऑब्जेक्ट है और दूर का ऑब्जेक्ट दोनों देख पाए। तो ये सारा खेल जो है हमारे सिलियरी मसल्स और हमारे लेंसेज का है आंखों में। बहुत सारी चीज़ें हैं हमारे आंखों में जो इस पावर ऑफ अकोमोडेशन को अंजाम देती है। जैसे हमारी आंखें हैं, अगर हम करीब की चीज़ देख रहे हैं तो हमारी जो चीज़ें हैं कॉन्ट्रैक्ट होंगी, दूर की दूर है तो फिर उसको आपकी चीज़ें खुल जाएंगी। तो जो एबिलिटी है हमारी आई लेंस की, ताकि हम फो एडजस्ट कर सकें अपने फोकल लेंथ को, ताकि आप करीब का या दूर का हम जो ऑब्जेक्ट है उसको शार्प देख सकें, रेटिना पे उसकी इमेज बना सकें, उसे ही हम पावर ऑफ अकोमोडेशन कहते हैं। जब हम करीब का ऑब्जेक्ट देखते हैं तो सिलियरी मसल्स जो होती हैं वो छोटी हो जाती हैं, कॉन्ट्रैक्ट हो जाती हैं, जिससे आपका आई लेंस का थिकनेस बढ़ जाता है। तो जो आई लेंस आपकी थिकर हो जाती है, जिसके कारण जो फोकल लेंथ है आई लेंस का वो कम होता है, इसके कारण हमको क्लियर शार्प इमेज मिलती है जो हमारे करीब ऑब्जेक्ट है वो रेटिना पे बनती है। इसका मतलब ये है कि जो ऑब्जेक्ट को हमको क्लियरली देखना है वो अगर करीब हो तो हमारी कॉन्ट्रैक्शन के कारण हमें सिलियरी मसल जो से लेंस को कॉन्ट्रैक्ट करती है उसके कारण दिखता है। लेकिन जब दूरी ऑब्जेक्ट दूर पे है तो मसल रिलैक्स हो जाती है, सिलियरी मसल्स रिलैक्स हो जाती है। इसका मतलब ये है कि जो आई लेंस हमारा थिनर हो जाता है, जैसे यहाँ थिक हुआ था यहाँ थिनर हो जाता है, इसके कारण फोकल लेंथ बढ़ जाती है, इंक्रीज हो जाती है। इसलिए जो पैरेलल लेज आ रही होती है दूर से डिस्टेंस ऑब्जेक्ट से, वो सारी होती है फोकस आके रेटिना में, इससे हम ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख पाते हैं। इसके कारण जो अकोमोडेशन पावर है आई की, वही हमें मदद करती है ताकि हम करीब करीब का और दूर का ऑब्जेक्ट एक ही बार में या साइमल्टेनियसली या फिर एक तरीके से कहें क्विक सेक्शन में सक्सेशन में देख सकें। एक स्टूडेंट है वो चार्ट जो लटका हुआ उसको देख नहीं पा रहा है, जो एक डिस्टेंस है तीन मीटर पे उनकी आंखों से। आपको डिफेक्ट बताना है किस क्या से किस डिफेक्ट से ग्रसित है। आपको रे डायग्राम भी बताना है ताकि आप इस डिफेक्ट को इलस्ट्रेट कर पाए। इसके दो पॉसिबल कॉसेस भी बताने हैं आपको। तो ये मायोपिया है या शॉर्ट साइटेडनेस है, यानी कि जो दूर की चीज़ें नहीं देख पाते उनको ये होता है, या फिर इस डिसीज़ को ये कहते हैं। डिसीज़ नहीं है ये, मतलब कुछ प्रॉब्लम है आंखों की जो उसको ठीक किया जा सकता है। अब जो इमेज है वो रेटिना के पहले बन जाती है, ना ना कि रेटिना में। जितने भी मायोपिक आईज है इसका एक फार, एक दूरी का पॉइंट या फार पॉइंट होता है जहां से जिसके जहां तक आप चीज़ें, जिसके बाद चीज़ें नहीं देख पाते हैं। तो जो शॉर्ट साइटेडनेस है वो किस कारण से हो सकती है? हो सकता है आपका कॉर्निया में ज़्यादा कर्वेचर है या आपका आई बॉल ज़्यादा ज़्यादा एलोंगेटेड है। अब हम अगले की बात करेंगे, ये वाला। आपको रे डायग्राम बनाना है ताकि आप दिखा सकें डिफेक्ट जो करेक्ट हो सके लेंस के द्वारा और फोकल जिसका लेंथ हो, अप्रोप्रिएट फोकल लेंथ। तो जो शॉर्ट साइटेडनेस है इसको करेक्ट किया जा सकता है कॉन्केव लेंस से, जो आप यहाँ देख पा रहे हैं, जो डाइवर्ज करता है और शिफ्ट करता है इमेज को रेटिना पे। तो मान लीजिए ये सीधी आ रही है आपकी, यहाँ पर बन पा रहा है, ये एक मायोपिक आई है जिसमें जो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट आपको यहाँ पर है इनफाइनाइट पे, वो यहाँ पर रेटिना पे ना बन के उसके पहले बन जा रहा है। जैसे ही आप यह लेंस लगाएंगे, आपका कॉन केव लेंस लगाएंगे, तो आपकी लेंस जो है वो प्रॉपर रेटिना पे बनाएगी। बेसिकली ये तो वर्चुअल बनती है, यहाँ पर आएगी, तो ये करेक्शन है आपका। अब सबसे बड़ी बात आती है, चलिए ये सब तो बात कर ली, अब चलो ह्यूमैनिटेरियन बात करते हैं। उसका सवाल भी यहाँ पर आपके Board में आया हुआ है कि एक आई डोनेशन कैंप है वो ऑर्गेनाइज हुआ सोशल वर्क द्वारा आपके लोकेलिटी में, कैसे और क्यों आप इस कॉज को हेल्प करेंगे? देखिए, अगर आप किसी भी धर्म को मानने वाले हो, या तो आप ज़मीन में आपको बेरी कर दिया जाएगा, है ना, दफना दिया जाएगा, या आपको जला दिया जाएगा, ये दोनों चीज़ें होंगी। अब आप देखिए, आपके शरीर में ऐसी इतनी सारी चीज़ें हैं जो किसी गरीब के, जो किसी पीड़ित के काम आ सकती हैं। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा, मैंने भी अपने सारे जो बॉडी पार्ट्स हैं वो डोनेट कर रखे हैं कि अगर मेरी खुदा ना खास्ता कोई हादसा हो जाता है मेरे साथ, तो मेरे जो अंग हैं वो लोगों को दे दिए जाएंगे। तो देखिए, रीज़न क्या है डोनेट करने के लिए आई के, आप अपनी आंखें ज़रूर डोनेट किए, बल्कि मैं तो कहता हूँ सारे बॉडी पार्ट डोनेट डोनेट करिए। तो जो हमारी जो किसी भी बंदे की बेचारे की कोई कॉर्नियल ब्लाइंडनेस है, वो अगर हम अपना कॉर्निया दे दें तो उससे वो ठीक हो सकता है। और किसी के आंखों से आप अपने बाद भी, अपने जाने के बाद भी देखते रहें, इससे अच्छी बात क्या है। और क्या तरीके हैं इसको सपोर्ट करने के, एक पूरी अपनी फैमिली का ट्रेडिशन बना दीजिए, बता दीजिए डोनेट करना आई को। देखिए, जो अंगदान है, अंश, ये सबसे बड़ा दान है। आप अपने शरीर का एक अंग दे रहे हैं अगर आपको खुदा ना खास्ता कुछ हो जाता है। जैसे मान लीजिए आपके पास दो किडनी है, आपके माताजी को कुछ हो जाता है, पिताजी को कुछ हो जाता है, बच्चे को कुछ हो जाता है, तो आप क्या करेंगे? किडनी देंगे कि नहीं देंगे? बिल्कुल देंगे। तो जो अपने आसपास के लोग हैं उनको मोटिवेट करिए, उनको एजुकेट करिए कि वो आई डोनेट करें। और जितने भी मिथ फैले हुए हैं, मैं आपसे कहता हूँ कोई भी ऐसे जो मिथ है, अंधविश्वास है, इन सबको दरकिनार करिए, अपनी आंखें डोनेट करिए। तो ये बात हुई जो Board में सवाल जवाब आए थे उसके बारे में। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की। आंखें ज़रूर डोनेट करिएगा।